बागेश्वर धाम के पीठा धीश्वर धिरंदर कृष्ण शास्त्री को लेकर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा दिव्वे दर्बार में चमतकारी शक्तियों को लेकर चैलेंज पर चैलेंज दिये जा रहे हैं बागेश्वर बाबा पर इल्जाम है कि वो अंध विश्वास को बढ़ावा देते हैं जबकि बागेश्वर सरकार अपने दर्बार में भक्तों के मन की बात जान लेने का दावा करते हैं और संत समाज के कई पीठा देश्वर पंडित धिरंदर शास्तुरी के समर्थन में खड़े नजर आ रहे हैं देखे रपोर्ट पागेश्वर थाम के चमतकार पर मचा है भवार अब भारत में रहना होगा तो सीता राम कहना होगा क्या इजिंडे का टार्गेट बन चुके हैं पागेश्वर सरकार क्या लब जिहाद और धर्मांतराण के खिलाफ विकुल फूखने की वज़े से बागेश्वर थाम के धीरेंदर कश्ण शास्त्री निशाने पर आ गए हैं हमको अभी बच्चे ने बताया उड़ीशा से चार लोग आये हैं अपनी स्वेक्छा से हिंदू धर्म में बापसी करने के लिए हमारे सनातन धर्म को मिटाने के लिए कुछ असमाजक्तत एक जिहाद चला रहे हैं जिसे लव जिहाद कहा गया हमने किसी के लिए क्योई टिपड़ी नहीं कर रहे हैं हम हिंदू सनातनी बेटी बहनों से निवेदम करेंगे मेरी बहनों मेरी बेटियों एक बात आज से तुम गांठ बांद लेना मर जाना और कभी भी विवाता पिता की आग्या के बिना दूसरे धर्म में विवाह मत करना धीरेंद कृष्णुस शास्त्री हरुमान जी के नाम पर लोगों की समस्चाओं को जान लेने और उन्हें दूर करने का दावा करते हैं लेकिन आप ठीक हो जाएंगे और हनमान जी आपकी सुरक्षा के लिए आपना बरत हस्त आपको देंगे हमें अपने इस्ट परेंसा भरूसा है यही वज़य है कि बागेश्वर से लेकर उनके दिवित दर्वारों में हर दिन हजारों लाखों अनुयाई आते हैं दर्वार के उपर उंगली उठाते थे वो आज आँख खोल कर देख लें दर्वार लेकिन कथा पंडाल में बागेश्वर वाले बाबा हिंदुत विरोधियों पर भी खुल कर बोल देते हैं ताल ठोकते दिखते हैं कल आजाए कोई किसी को अगर दिखत हो तो कल आजाए उनको गुला रहे हैं जिनोंने हमको चुनावती दीती उनकी ठाट है तो क्या इससी वज़े से वो अब निशाने पर आ गए हैं या फिर वाकई धरम करम की आण में अंदविश्वास फैलाते हैं क्योंकि जादू टोना और अंदविश्वास की आरूपों से शुरू हुआ मामला धरमांतरण तक महुँच गया है दूसरे धरम का व्यक्ति रिफाइन ओवाइल है रिफाइन के तेल में हाथ डाल दे फिर तिल के बोरा में हाथ डाल दे जितने हाथ में तिल छप जाएं उतनी बार भी कोई सौगंद रिखाए तब भी एक तिल बराबर बिस्वास मत करना यह हम नहीं कहते हैं यह हमारे बाक्त नहीं है महराना प्रताप के बाक्त है देश में सरातन धरम बनाम इसाई इसलाम पर जर्चाद तेज हो गई है शंक्राचारे स्वामी सदानंद महराज ने कहा कि अगर कोई हरुमाज जी का दुर्गा जी का या फिर किसी और शक्ती से किसी को ठीक कर देता है तो इसे कोई कैसे अंदविश्वास कह सकता है दद्दस अजार की बीड़ के सामने वो करते हैं कैसे उसको अंदविश्वास कह सकते हैं अंदविश्वास का प्रमाड क्या है प्रमाड के बिना तो कोई बस तूशिद्ध हो नहीं सकती है आप खुद पृष्ण ले करके चले जाएए अगर आप में सत्ता है आप में हिम्मत है आप में आत्मल है और आप बिल्कुल सत्ता की परिच्छा करना चाहते हैं तो आप खुद जिग्याशू बन करके चले जाए और वो आपकी जिग्याशा पर खरे उतरते हैं कि नहीं उतरते पता चल जाएगा विवाद के बीच बागिश्व धाम के पुजारी धीरेंदे कृष्ण स्यास्त्री ने वामपंथी और इसाई मिशनेरियों को निशाने पर लिया और उन्होंने कहा कि कोई भी इसाई हमारे सामने चमतकार करके दिखाए नहीं तो सरातन धर्म की शक्ती को सुईकार करे पाबा बागिश्वर का कहना है कि वो धर्मांतरर के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं दूसरे धर्म में गए लोगों की घर वापसी करा रहे हैं इस से वामपन्ती लोग विचलित हो गए हैं दरसल बीते साल दिसंबर महीने में मधिफदेश के दमो जिले में धीरेंदी कश्ण शास्त्री ने दावा किया था कि उन्होंने 165 परिवारों के 2500 लोगों की घर वापसी कराई थी धर्मांतरर पर बागिश्वर सरकार वही दमोय है जहां आज से कुछ दिन पहले मिस्नरियों के कुछ लोग पकड़े गए थे उसी दमोय में कथा करके औहनमान जी की पिर्णा से 2500 लोगों को वापस कराई कर लोटे पागिश्वर सरकार के दर्वार में राभ भटक चुके लोग सरातन धर्म में वापसी करते दिख रहे एक दिन पहले भी कुछ उडिया परिवार के लोगों को बाबा के दर्वार में सरातन धर्म अपनाते हुए देखा गया है जो लालच और डर की वज़े से मिशनरी साजिश के शिकार हो गए थे आपको बापस क्यूं आना है बागेश और धाम के ही दर्वार में क्यूं आ करके आप ये बोल ले हैं उडिया से बोलने हाता हमको बागेश और धाम के धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री का कहना है कि वो बाकी धर्म के लोगों की तर है भूत प्रित अटाने का दावा कर किसी का सोशन नहीं करते बलकि उन हिंदू लोगों की घर वापसी करा रहे है जो दूसरे धरम मेच ले गए है इसके अलावा धिरेंद कृष्ण शास्त्री लब जिहादियों के खिलाव भी सनातनी बेटियों को जागरू करने का काम करते नजर आते हैं